केतु ग्रह से जुड़े हुए पाँचवें भाव में केतु हमारे जीवन पे क्या प्रभाव डालते हैं? केतु शुभ फल दाता नहीं होता। ऐसा जातक विद्या और ज्ञान से वंचित रहता है। अगर वो पंचम भाव में केतु बैठे हैं, डरपोक होता है और विदेश में वास करने की इच्छा करता है, जिसके कारण उसे मानसिक परेशानी झेलना पड़ता है, मानसिक क्लेश झेलना पड़ता है। ऐसे जातक को जीविका के लिए कठिन संघर्ष करना पड़ता है, उदर रोग से वो त्रस्त रहता है। कपटी स्वभाव का ऐसा जातक जादू टोने द्वारा घा, जो घात चलाता है, इसके अलावा उसके पास कोई और रास्ता नहीं मिलता। परिवार वालों से पट, पटती नहीं। शिक्षा अपूर्ण रहने का जीवन भर वो दुखी और त्रस्त रहता है। केतु एवं पंचमेश बलवान हो तथा सिंह धनु मीन तथा वृश्चिक राशि का हो तो शुभ फल देता है, शिक्षा अच्छी मिलती है। ऐसे जातकों की बातें प्रभावशाली होती हैं। ध्यान से सुनिएगा, केतु एवं पंचमेश बलवान हो तथा सिंह धनु मीन तथा वृश्चिक राशि का हो तो शुभ फल देता है। सिंह, धनु और मीन इन राशियों में हो तो अच्छा फल देता है।